दोस्तों यह पार्ट 3 है फिल्टर के बारे में अभी तक आपने इंट्रन फिल्टर और टॉप फिल्टर के बारे में जाना है आज मैं आपको बताना चाहरा हूं वह एक्वेरियम जो आपके मोल्ड आते जो आगे से जोड़ नहीं हो तो अक्सर सोबो कंपनी के आरेस के मिनी जैंके लोग लेते हैं उसमें आगे जोड़ नहीं होता उसमें अल्रेटी फिल्टर उपर लगा होता उसकी केवल मोटर खराब होती है फोम खराब होती है उसके लिए आप कभी भी दुकानदार पे जाएं तो मॉडल नंबर लेके जाएं यह आता जैसे आर थरी 580 यह फिल अगर चार फुट का एक्वेरियम होता मेनी जैंका पांच फुट का होता है उसमें यह मॉडल लगता आर थरी 1000 इन सब में बेसिक फरक क्या सबकी मोटर हेवी हैं जैसे आर थरी 380 की मोटर जो है यह दस वाट की है इसमें दिखनी रहा होगा बहुत बारिक लिखा है पांच 1090 कि देखिया 1090 इसके खांचे अलग होते हैं इसके खांचे अलग होते हैं तो आप समझेए का बेसिक एफेक्ट क्या है लोग कहते हैं अरे कोई भी लग जाया ऐसा नहीं होता इसका खांचा उपर जो बनावा है नॉजल अलग मोडने की है इसका जो होता है यह चैंबर अ इसके बेसिक फंडा क्या है कि इसकी मोटर जो है आपकी 1500 लीटर प्रती घंटे पावर की हो गई और यह आपकी 25 वाट की मोटर है तो यह आपका धाई फोर्ट तीन फोर्ट तक में बढ़े अराम से लग जाता है यह मार्केट में इसली एवेलेबल होते हैं आपके मोटर के उपर भी लिखा होगा कि टी टी हंड्रेट मोडल नंबर आते हैं उनके अंदर लगाए जाता है उससे उपर जाएंगे चार फोर्ट पांच फोर्ट तक के लिए लगता है डबलू पी 399 इसका जो बेसिक एफेक्ट है यह 35 वाट की मोटर हो जाती है और 800 लीटर घंटी घं अब जाती है फोर्म से आपका एक्वेरियम साफ होता रहता है तो अफ्ते अफ्ते साफ करते रहें मॉडल को ध्यान रखें तो आपको घरीदने में असानी रहेगी आसानी इसली फिट होता है कभी मैं वीडियो में बना कि आपको दिखाऊंगा किस तरीके से वह प्रियम मे कैसे साफ कर सकते हैं